जी नाजरीन, मैं आपकी host Nadia Hameed, advocate high court, national TV के प्रोग्राम Kanoon Kya Kehta Hai में हाजिर खिदमत हैं। और आज हमारे साथ जो गेस्ट हैं उनका नाम है नियाज़ आमिर। वो तकरीबन 21 साल से वकालत के पेशे से मुंसलिक हैं और मोस्टली क्रिमिनल केसेस करते हैं। आइए नाजरीन इनसे बात करते हैं। आ, नियाज़ आमिर साहब, मैं आपको अपने प्रोग्राम Kanoon Kya Kehta Hai में welcome कहती हूँ। वक्त के साथ साथ जैसे इंसान के अंदर अदम बर्दाश्त पैदा होती जा रही है और वो दूसरों को बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करता और मुख्तलिफ़ किस्म के जराइम इस वजह से जन्म लेते हैं। और इसमें से आज जिस टॉपिक पे हम बात करेंगे मर्डर या कत्ल, जो कि एक क्राइम की संगीन शक्ल है, और उसके लिए मैं नियाज़ आमिर साहब से शुक्रिया अदा करती हूँ कि आज उन्होंने इतना अच्छा और इतना मुफीद टॉपिक चुना और हमारे पास लेके आए ताकि हम नाजरीन को आगाह कर सके कि अगर किसी के साथ मर्डर की, की क्या इकसाम है और मर्डर में कौन कौन सी स्टेजेस जो है वो ऐड होती हैं जो कि जनरली पब्लिक को नहीं पता और मुख्तलिफ़ किस्म की इसी वजह से परेशानियाँ बर्दाश्त करनी पड़ती हैं। जी आ, सर, जैसे कि आ, मैंने इंट्रोडक्शन में बोल दिया कि आज हमारे टॉपिक जो है वो कत्ल है, तो आप मुझे बताइएगा कि कत्ल या मर्डर किसे कहते हैं और इसमें क्या क्या चीज़ें आप लीगली डिफाइन कर सकते हैं इसके बारे में।
मैं बहुत ज़्यादा शुक्रगुज़ार हूँ नेशनल टीवी का और ऑल टीम का और मिस नादिया आपका कि आपने मुझे अपने प्रोग्राम में इनवाइट किया और मुझे मौका मिला कि मैं अपने बहन भाइयों की अवेयरनेस के हवाले से जो भी मैं लीगली उनको आगाह कर सकूँ वो करूँ। एक्चुअली जो मर्डर है वो हम आम फहम में हम ये कहते हैं कि एक बंदे को मार देना, जब कोई किसी बंदे की जान ले लेता है तो वो मर्डर कहलाता है। मर्डर को हम आम जनरल फहम में हम यूँ डिफ़ाइन करते हैं कि एक बंदा जब किसी दूसरे बंदे की जान ले लेता है, किसी की कत्ल कर देता है तो हम उसको मर्डर कहते हैं। वो उसमें कुछ ऐसा भी है, कुछ इरादतन कत्ल है और कुछ गैर इरादतन, इंटेंशनली और नॉन इंटेंशनली।
ठीक है, तो मर्डर की क्या इकसाम है? क्योंकि हम लीगली तो लोग तो समझते हैं कि एक बंदे को मार दिया तो ये मर्डर हो गया, लेकिन हमारे यहाँ लॉ में उसको मुख्तलिफ स्टेजेस में डिफ़ाइन किया गया, मुख्तलिफ उसकी इकसाम स्पेसिफाई की गई हैं। तो काइंडली उसके बारे में ज़रा नाज़रीन को बताएं ताकि उनको उनके शऊर में ज़्यादा इजाफ़ा हो।
मर्डर की इकसाम जो हैं वो हमारे पीपीसी पाकिस्तान पेनल कोड जिसको हम कहते हैं उसमें काफ़ी सारी इकसाम है। कुछ ऐसी इकसाम है जो आसान लफ्ज़ों में मैं थोड़ा एक्सप्लेन करूँगा कि कुछ ऐसे मर्डर हैं जो मर्डर कहने को भी मर्डर हैं और प्राइमा फेसी भी, भी ये मर्डर ही नज़र आते हैं, लेकिन वो कानूनी जुर्म नहीं होते, उनको उनमें वो सज़ा नहीं है जो जिस जैसे अमूमन हम देखते हैं कि एक मर्डर केस मर्डर के केस में किसी मुलज़म को जब वो मुजरिम बन जाता है, जब उसके ख़िलाफ़ एक।
जुर्म साबित हो जाता है तो वो मुजरम कहलाता है। उसको दो सेंटेंस में से एक सेंटेंस मिलती है, या तो लाइफ इम्प्रिजनमेंट 25 इयर्स और या फिर life capital punishment death sentence.
Sir जैसे आजकल मैंने कुछ एक थोड़े दिन पहले मेरे हमारे पास एक केस आया कि उसमें दो अक्यूज थे, मेन अक्यूज नहीं था वो, साथ में सपोर्टर था यानी उसका हेल्प कर रहा था। तो क्या इस सूरत में बेल जो है वो ग्रांट कर दी जाती है क्यों अक्यूज को, क्यों? और मोस्टली हमारे यहाँ जो क्लाइंट्स आते हैं वो देखते हैं कि जी मेन कल्प्रिट तो ये था, इसने गोली चलाई थी, लेकिन ये साथ था तो इसने कत्ल किया तो इसको क्यों कोर्ट ने सजा नहीं दी, बेल दे दी। तो वो उसको थोड़ा सा डिफाइन कर दे कि कोर्ट जो है मेन जिसने मर्डर किया हो उसको क्यों नहीं बेल देता और जिसने साथ ही हो उसको क्यों बेल दे देता है?
जो सेक्शन 109 पाकिस्तान पेनल कोड और 120 जो है वो डिफाइन करता है। 120 जो है वो क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी को डिफाइन करता है, जिसमें हम ये आसान लफ्ज़ों में कहते हैं साजिश मुजरमाना, जो किसी को किसी भी केस में मर्डर हो या कोई भी किसी किस्म का कोई क्रिमिनल केस है उसमें असिस्ट करना, सहूलतकार होना, वो जो है वो साजिश मुजरमाना का हिस्सा बनता है, उसको हम क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी बोलते हैं। एंड सेकंड, जो किसी को सिर्फ मशवरा देना कि आप ये काम कर दो हम आपके साथ हैं, वो उसको हम अबेटमेंट कहते हैं, जिसको मदद भी कह सकते हैं, आनत भी उसका लफ्ज़ स्पेसिफाई किया गया है पाकिस्तान पेनल कोड में। और उसमें अब आपके क्वेश्चन का जवाब जो है वो ये है कि जब मेन जो कल्प्रिट है जिसने फायर किया है और वो उसने किसी की जान ले लिया है, कत्ल कर दिया है, तो उसको कोर्ट जो है वो जो है वो बेल नहीं ग्रांट करती और जो मशवरा देता है, जो उसको, जो उसका एक सहूलतकार है, अबेटर है, उसके मशवरे से वो कत्ल कर रहा है, तो उसको इसलिए चूँकि वो चूँकि एन अकरेंस पे जो अवेलेबल जो होता है बंदा, वो वही मेन कल्प्रिट गिना जाता है। जबकि इसके ऑपोजिट बात ये है कि जो जो अबेटर है, जो किसी की सहूलत कार है, जो किसी को इंस्टिगेट कर रहा है कि आप ये काम कर दो हम आपके साथ होंगे, परेशान ना हो, एक्चुअली मेन जो है अक्यूज्ड, मेन कल्प्रिट या अक्यूज्ड वही है जिसको जो उसको इंस्टिगेट कर रहा है, जो मेन जो जो किसी को सामने से फायर करता है या कोई भी वार करके ऐसा मर्डर कर देता है, वो मेन कल्प्रिट है, लेकिन वो प्राइमा फेसाई जो है वो सामने से उसको उसकी ज़ाती रंजिश नहीं किसी के साथ, ना वो किसी को मर्डर कर रहा है, वो तो किसी के कहने पे ये काम कर रहा है। और चूँकि वो सरकमस्टेंशियल एविडेंस जो होती है वो उस मेन कल्प्रिट के ख़िलाफ़ जाती है कि इस बंदे ने फ़लाँ बंदे के सामने, फ़लाँ लोगों के सामने फ़लाँ बंदे को मर्डर कर दिया, पिस्टल का वार किया या कुल्हाड़ी का वार वार किया या कोई भी ऐसी कोई आला ऐसा ज़रब जो लगाई जिससे उसके बंदे की जान चली गई, तो मेन कल्प्रिट वही गिना जाता है। लेकिन मेन कल्प्रिट इसके ऑपोजिट है, वो बंदा जो अबेटर है, जो किसी को ऐसे इंस्टिगेट कर रहा है।
यानी आपका कहने का मतलब है कि जो मेन जो है इशू है वो एक सेकंड पर्सन का है जिसको अबेटर कहा जाता है, और दूसरा जो है जो फायर कर रहा है या उसकी जान ले रहा है वो किसी भी आले के साथ ले सकता है, तो वो जो है वो सिर्फ वो उस एक्ट को परफॉर्म करता है उसके बिहाफ पे, तो वो लेकिन हम लोग लीगली क्योंकि वो एक्ट उसने किया है इस वजह से उसी को आ, हम कहते हैं कि ये सज़ा के लायक है,
चूँकि वो सर्कमस्टेंशियल एविडेंस उसके खिलाफ जारी होती है।
ठीक है। आ, सर हम लोग अक्सर सुनते हैं कि सुसाइड हो गया या होमोसाइड हो गया, तो इसमें क्या फ़र्क है? क्या ये भी कत्ल की ही इकसाम में शामिल होती है?
जी बिल्कुल, ये सुसाइड का वर्ड जो है ये दो लफ्ज़ों से मिलके बनता है। सु सु मीन खुद, साइड मीन कट लगाना, ज़रब लगाना, अपने आप को नुकसान देना। सुसाइड यानी खुद अपने आप को बॉडीली ज़रब लगा देना, छुरी चाकू का वार कर लेना या अपने आप पे आग छिड़क लेना, पेट्रोल छिड़क लेना, आग लगा लेना, ये सुसाइड कहलाता है खुद अपने आप को। और होमिसाइड, होमिसाइड ये एक अनदर काइंड है मर्डर की, उसमें होमिसाइड भी एक लैटिन वर्ड है और सुसाइड भी एक लैटिन वर्ड है। होमी, होमी का जो लफ्ज़ी मतलब है लातीनी ज़ुबान में, उसका मतलब होता है ह्यूमन बीइंग, और साइड का मतलब होता है, जैसे मैंने पहले बता दिया कि कट लगाना, कट लगाना, ज़ख्म लगा लेना। वो जब होमिसाइड को हम दोनों को मिलाकर पढ़ते हैं तो किसी इंसान को इस तरीके से वार करना या फायर मारना या किसी तरीके से कोई डंडा, कोई स्टिक या किसी भी आला से ज़रब इस तरीके से लगाना कि वो बंदा अगले बंदे की जान चली जाए, उसको हम होमिसाइड कहते हैं। और सुसाइड हम उसको कहते हैं कि ख़ुद अपने आप को किसी तरीके से अपने आप को बॉडीली तौर पे नुकसान देना, इतना नुकसान देना कि हमारी जान ही चली जाए, उसको हम सुसाइड, जिसको हम ख़ुदकुशी का नाम भी कहते हैं, वो अंडर सेक्शन पीपीसी थ्री टू फाइव जो है उसको डिफाइन किया गया प्रॉपर।
आ, सर एक वर्ड जो है हम आम फहम में जो अदालतों में सुनने आता है कत्ल आमद, और दूसरा दूसरी भी इकसाम सुनने में आती हैं, तो क्या आप हमारे नाजरीन को इन इकसाम के बारे में डिटेल में बताएंगे और ये इनकी क्या डिफरेंस इनमें क्या है?
जी। आ, मिस नादिया जो कत्ल अमद है वो आसान लफ्ज़ों में हम इसको यूँ डिफ़ाइन करते हैं कि किसी भी शख्स की जान ले लेना जानबूझकर इरादतन इस नीयत से किसी दूसरे पर वार करना या फायर मारना कि उसकी जान ही चली जाए, उसको हम कत्ल अमद कहते हैं, जो सेक्शन टू डबल नाइन से लेके थ्री हंड्रेड और three zero one, three zero two तक जो उसको डिफ़ाइन किया गया, जिसमें उसकी प्रॉपर डेफिनेशन भी उसकी दी गई है, उसकी एक्सप्लेनेशन भी दी गई है और प्लस उसकी सज़ा भी डिफ़ाइन कर दी गई है अंडर पीपीसी पाकिस्तान पेनल कोड में। और इसके जैसे अभी आप बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे थे कि सुसाइड क्या है और होमिसाइड क्या है। इसमें होमिसाइड और होमिसाइड की आगे फर्दर दो किस्में होती हैं। एक होता है कल्पेबल होमिसाइड और एक होता है इनकल्पेबल होमिसाइड। कल्पेबल होमिसाइड से मुराद एक ऐसा कत्ल है जिसको हम कत्ल अमद भी कह सकते हैं। इरादतन किसी बंदे का किसी दूसरे बंदे पे वार कर देना इस नीयत से कि उसकी जान ही चली जाए, आज मैं उसे ज़िंदा नहीं छोड़ूंगा, उसको हम कल्पेबल कहते हैं। और एक एक ऐसा इनकल्पेबल होमिसाइड, वो वो भी एक जान, एक शख्स की किसी दूसरे शख्स की जान ले लेना, वो भी इनकल्पेबल होमिसाइड कहलाता है। लेकिन वो ज़ाहरी तौर पे सबके सामने एक बंदे की जान ली जाती है, लेकिन वो कानूनन जुर्म नहीं होता। मैं इसको आसान लफ्ज़ों में फ़र्दर अपने नाजरीन की समझने के लिए मैं फ़र्दर इसको आसान कर दूं कि इनकल्पेबल एक ऐसा कत्ल है जिसको जो कहने को कत्ल है, दिखावे में भी कत्ल है, लेकिन वो कानूनन जुर्म नहीं है। मसलन कि जब किसी जेल हकाम किसी मुलज़म को जब वो मुजरम बन जाता है तो जब उसको लटकाया जाता है तख्तादार पर, उसकी जान ली जाती है, तो जेल हकाम या जलाद जब उसको सज़ा, उसको फांसी देता है, तख्तादार पर लटकाता है, तो वो ज़ाहरी तौर पर उसकी जान ले रहा होता है, लेकिन वो, वो अपनी ड्यूटी पूरी कर रहा होता है, वह कानूनन जुर्म नहीं है। और कल्पेबल से मुराद एक ऐसा कत्ल है जो हम इरादतन किसी को, किसी बंदे के ऊपर वार करते हैं या उसको फायर करते हैं इस तरीके, इस नीयत से कि वो अगला बंदा मर जाए, और वो जब वो मर जाता है तो वो कत्ल अमद या कल्पेबल होमिसाइड कहलाता है।
अच्छा, तो सर इसमें बताइएगा कि इसकी सज़ा क्या है? क्या इसकी नॉर्मल ही सज़ा है जैसे सज़ाए मौत और साथ में उम्र कैद?
आ, मिस, जैसे हम, मैं पहले भी एक एक्सप्लेन इस पे कर चुका हूँ कि कुछ केसेस ऐसे हैं, एक्चुअली किसी भी केस का जो दारो मदार होता है ना, उसकी एविडेंस पे होता है कुछ, और एविडेंस के आगे फर्दर जब हम नेक्स्ट किसी टॉपिक पे बात करेंगे तो एविडेंस के टॉपिक पे तो मैं उस पर एक्सप्लेन ज़रूर करूँगा कि इसकी एविडेंस की काफ़ी सारी आगे काइंड्स होती हैं ओवरऑल एविडेंस है रिटन एविडेंस है सरकमस्टेंशियल एविडेंस है मेडिकल एविडेंस है फर्दर इसमें बहुत सारी इकसाम आ जाती हैं।
हम्म।
लेकिन मर्डर केस में अमूमन सरकमस्टेंशियल एविडेंस और मेडिकल एविडेंस जैसे पोस्टमार्टम रिपोर्ट एंड उसके चार्ट्स और वो सारा रिगर मॉर्टस एक जो है ना वो एक बड़ा अहम टॉपिक होता है, उस पर देखा जाता है कि डेड बॉडी को कितनी देर पहले कत्ल किया गया और उसके राइगर मोर्टस जो है वो एक्चुअली राइगर मोर्टस
मैं भी आपसे ये कहना चाह रही थी कि आप राइगर मोर्टिस की जो है आम अल्फाज में क्या कहते हैं और क्या इसको थोड़ा सा डिफाइन कर दे ताकि नाजरीन को अगर खुदा न खास्ता अगर किसी की फैमिली में ये वाक़या हो चुका है या हो जाता है तो उनको थो, थोड़ी थोड़ी टर्म्स का पता हो ताकि वो बेहतर तरीके से अपने केस को चलवा सके।
जी मैं जी। राइगर मोर्टस जो है मेडिकल जूरिस्प्रूडेंस में जब किसी भी रेप केस में या मर्डर केस में या सुसाइड केस में जिसमें किसी की जान चली जाती है, उसमें जो ना वो मेडिकल जूरिस्प्रूडेंस का एक टॉपिक जो है वो बड़ा ही अपनी अहमियत का हामिल होता है। और उसमें राइगर मोर्टस का जो वर्ड है वो मेडिकल जूरिस्प्रूडेंस में डिफ़ाइन किया गया है लीगल तौर पे, लेकिन उसको आसान फहम में हम इसको इस तरीके से बयान करेंगे कि एक अकड़ाव जो होता है डेड बॉडी में आता है, एक जो अमूमन बारह घंटे से लेके आगे फर्दर जितनी देर तक वो डेड बॉडी को दफन ना किया जाए, वो आठ से बारह घंटे के बाद डेड बंदे के मौत के आठ से बारह घंटे के दरमियान में या इसके बाद वो जिस्म में एक ठंडक सी और अकड़ाव सा फील होता है, जिससे जो अकड़ जिस्म अकड़ना शुरू हो जाता है उसको हम राइगर मोर्टस कहते हैं।
यानी आप कह रहे हैं कि आम अल्फाज में डेथ के बाद 12 घंटे के अंदर अंदर जो उसकी मसल जो स्ट्रेच करते हैं अकड़ाव पैदा होते हैं उसको रेगर मोर्टिस कहते हैं।
जी बिल्कुल, चूँकि ब्लड रुक चुका होता है और ब्लड में वो गर्मी बॉडी में नहीं रहती, ठंडक हो जाती है, जो ठंडक की वजह से जिस्म जो है वो अकड़ना शुरू होता है, उसको राइगर मोर्टस कहा जाता है।
ठीक। अच्छा और एक आपने लीगल मेडिको की टर्म यूज़ की थी वो भी नाजरीन को बताएँ कि उसमें क्या किया जाता है।
मेडिकल जूरिस्प्रूडेंस के हवाले से जब मोस्टली हम मैंने पहले बताया कि रेप केसेस में होता है, मेडिकल जूरिस्प्रूडेंस एक ख़ास अहमियत का हामिल होता है, और सुसाइड केसेस में ऐसा होता है, मर्डर केसेस में ऐसा होता है, वो उसको हम सर्कमस्टेंशियल एविडेंस जो होती है वो उसमें बड़ी एक ख़ास अहमियत की हामिल होती है कि वेदर कि ये कितने बजे मर्डर हुआ और अगर मर्डर हुआ तो किस तरीके से हुआ, पिस्टल से, गन से, छुरी से, चाकू से, स्टिक से या कोई हथौड़े से, या किस किस वेपन से बंदे की जान गई है, उसको देखा जाता है कि वो कितने, अगर किसी तेज़ धार आला से किसी का मर्डर किया गया है तो देखा जाता है कि कितने सेंटीमीटर जो छुरी, चाकू, तलवार या बर्छी या कुछ भी ऐसी चीज़ जो तेज़ धार आले पे हो तो वो देखा जाता है कि कितने सेंटीमीटर वो बॉडी के अंदर गई है। तो उसको उस, उस उसकी अहमियत को जानने के लिए उसका जो है जब पोस्टमार्टम आता है तो पोस्टमार्टम के बाद वो सारी चीज़ें सामने आती हैं कि इसको कितनी ज़रब लगी थी कि इसकी जान ही चली गई।
सर, मैं आपसे एक मर्डर की फर्दर एग्ज़ाम पूछना चाहूँगी। जैसे कि हम नॉर्मली देखने में आता है कुछ जगहों पे पर्सन जो है उसको हिट भी नहीं करता और ना ही उसके ऊपर फिजिकली कोई फोर्स अप्लाई करता है और लेकिन डेथ हो जाती है, पर्सन भी दूसरा रिस्पॉन्सिबल होता है, लेकिन वो ऑटोमेटिक होती है। जैसे कि आप किसी को गुस्सा दिला के उसके ऊपर प्रेशराइज करके उसके नर्व्स के ऊपर हावी होके उसकी जान ले लेते हैं, लेकिन वो लीगली उसका पैरामीटर्स में आ, नहीं आता। तो इस तरह की कुछ और एग्जाम्स भी हैं?
जी बिल्कुल मिस नादिया, इसकी बहुत सारी मर्डर की बहुत सारी इकसाम ऐसी हैं, जैसे कि मतलब सबसे पहले तो जो उसकी मेजर किस्म है ना मर्डर की, वो उसको हम बोलते हैं मर्सी किलिंग। मर्सी किलिंग से मुराद एक ऐसा कत्ल है या कि जिसको हम देखते हैं कि एक बंदा बम ब्लास्ट में इतना ज़्यादा इतना ज़्यादा वो नागुफ्ता बे उसकी हालत हो चुकी है कि उसका बचना मुश्किल है, उसके ज़ख़म रिस रहे हैं, सारा कुछ हो रहा है, इसको जो है एक इंजेक्शन ऐसा लगा दिया जाए कि जिससे इसकी जान खलासी हो जाए। लेकिन ये अमूमन यूरोप में ऐसा होता है, पाकिस्तान में ऐसा मुमकिन नहीं है कि मर्सी किलिंग की जाए। ये अमूमन वहाँ पे यूरोप कंट्रीज़ में ऐसा होता है मर्सी किलिंग का। और इसके अलावा जैसे अभी आपने क्वेश्चन किया तो दूसरा मैं पहले भी एक बता चुका कि कुछ ऐसे होते हैं मर्डर जिन जो प्राइमा फेसाई ज़ाहरी तौर पर तो कत्ल ही लगते हैं, लेकिन उनकी सज़ा वो डेथ सेंटेंस या लाइफ इम्प्रिजनमेंट नहीं होती, उनको उनमें डिफरेंट जो सज़ाएँ बयान की जाती हैं,
यानी माइनर उनको पेनल्टी वो पनिशमेंट्स मिलती हैं,
माइनर पनिशमेंट्स उनको दी जाती हैं। क्योंकि मतलब जैसे अभी आपने बोला कि कोई इरादतन किसी को नहीं मारा, उसको जैसे उसकी उसके उसके मेजर वर्ड जो जो यूज़ किया गया है उसमें लॉ में, मैन स्लॉटर। मैन स्लॉटर का मतलब वो है कि एक बंदे ने दूसरे बंदे के ऊपर फायर इस नीयत से किया या स्टिक उसके हाथ में आई या डंडा उसके हाथ में आई, इस नीयत से उसने उस पर वो वार किया कि वो उसे मैं आज छोड़ूंगा नहीं, वो उसको जानता नहीं, वो उसकी जो है उसको मारना नहीं चाहता, ना उसको जानता है, ना वो, जिसे हम कहते हैं कि तैश में आके एकदम से, जैसे अमूमन हम देखते हैं गैरत के नाम पे कत्ल, उसको हम सडन प्रोवोकेशन बोलते हैं लीगल टर्मिनोलॉजी में, लेकिन उसको जो है बंदा तो अल्टीमेटली मर गया ना। मैंने किसी ने कि, किसी पे फायर किया या उसको स्टिक मारी या उसके सर पे या उसके बाजू पे या उसके किसी भी हार्ट पे, दिल पे जा लगी जाके, तो वो या कुछ इस तरीके से तेज़ धार आला मार दिया, वो बेशक उसको जानता नहीं, उसको वो मारना नहीं चाहता, लेकिन उसने सडन प्रोवोकेशन तैश में आके एकदम से उसने जब उस पर फायर किया या उस पर वार किया कि इस नीयत से कि वो बंदा मर जाए, उसको मैन स्लॉटर कहते हैं। और इसी तरीके से फर्दर थोड़ा सा मैं इसको एक्सप्लेन कर दूं कि एक इसी की एक तीसरी किस्म कत्ल की इन्फेंटसी। इन्फेंटसी से मुराद एक ऐसा नन्हे नौमौलूद न्यू बॉर्न बेबी जो अभी माँ के पेट में ही है, उस बच्चे को मार देना, उस बच्चे को इस नीयत से मार देना, उसको जैसे कि अगर माँ की जान बचाना मकसूद हो तो उस बच्चे को जो है माँ के पेट के अंदर ही उसको जो है उसकी जान ले लेना इन्फेंटसी कहा जाता है। और उसका ये जैसे अबॉर्शन, अबॉर्शन इसकी इसकी बेस्ट एग्जांपल है। ये वो कहने को वो भी एक नन्ही जान है, अभी दुनिया में नहीं आई, वो उसको कत्ल कर दिया जाता है, लेकिन वो जुर्म नहीं है। अगर ये एक गुड इंटेंशन से कि किसी माँ की जान बचानी है तो वो फिर बच्चे को अगर उसकी जान लेनी पड़ती है तो मेडिकली उसको वो उसकी जान ले ली जाती है ताकि बच्चे की माँ बच जाए। और इसी तरह एक एक और मर्डर की एक और किस्म, किसी हम अमूमन देखते हैं कि ए ने बी को मारा, बी ने आगे डी को मारा, वो एक कत्ल अमद का सिलसिला बन जाता है। लेकिन इसके अलावा एक डिफरेंस डिफरेंस जो ख़ास तौर पे अपने नाजरीन को मैं बताऊं कि जब हम किसी आला शख्सियत को मारते हैं, जैसे कोई पार्लियामेंटेरियन है या कोई आ, सियासी लीडर कोई भी है या या कोई भी मशहूर ऐसी शख्सियत जो पॉलिटिक्स से मुतलका हो, पॉलिटिशियन हो वो बंदा, तो उसको हम मारते हैं तो उसको हम स्पेशल वर्ड जो बोला जाता है वो असैसिनेशन बोला जाता है।
या एक मशहूर कोई शख्सियत है,
वो भी एक मर्डर है, वो भी कत्ल अमद में ही आता है, लेकिन उसके लिए जो स्पेशल वर्ड जो है पीपीसी में जो और उसमें क्रिमिनल लॉ में हम डॉक्ट्राइन उसकी जब देखते हैं तो उसमें ये लफ्ज़ में उसको असैसिनेशन कहा जाता है, किसी सियासी कत्ल, मतलब ये हमारे सलमान तसीर साहब का कत्ल और दूसरा शहबाज भट्टी साहब का कत्ल, लियाकत अली ख़ान साहब का कत्ल, या इस तरीके से जो मशहूर शख्सियत जो सियासत से वाबस्ता हों उनको हम असैसिनेशन, बल्कि भुट्टो साहब की एक ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब की एक बहुत अच्छी एक मशहूर सी बुक थी जो उन्होंने जेल में लिखी, इफ़ आई वाज असैसिनेटेड, कि अगर मुझे कत्ल कर दिया गया।
सलमान तसीर साहब का, शहबाज भट्टी साहब का, मशहूर शख्सियत जो पॉलिटिक्स।
तो वो इंटरेस्टिंग बुक है, मैं अपने नाजरीन को रिकमेंड करूँगा कि वो पढ़ें और उस पर बहुत सारी इंफॉर्मेशन मिलती है आपको। और एक ख़ास इसमें फ़र्दर जो एक और भी है, पैट्रिसाइड। पैट्रिसाइड एक इस किस्म का कत्ल है कि जो बेटा या बेटी अपने बाप को किसी भी तैश में आके या किसी भी वजह से अपने बाप का जब मर्डर करता है तो उसको हम पेट्रीसाइड कहते हैं। वो भी मर्डर की एक ख़ास किस्म है। और उसके बाद एक और एक उससे भी ज़्यादा जो इंटरेस्टिंग और डेप्थ वाली एक किस्म है मर्डर की, वो मुझे वैसे बताते हुए थोड़ा डर भी लग रहा है क्योंकि मैंने घर भी जाना है। वो ये होती है कि जब कोई बीवी अपने खावंद को कत्ल कर दे तो उसको हम मैट्रिसाइड कहते हैं। तो इसी तरीके से मैं डर के कह रहा हूँ वैसे। <laughs> ये उसको हम, यानी कि हम आसान लफ्ज़ों में ये कह सकते हैं कि शोहर का कत्ल बीवी के हाथों मैट्रिसाइड कहलाता है। और उसमें एक एक ख़ास अभी रिसेंटली हमारे नाजरीन को पता है करंट तो नहीं, अभी छः सात माह इस वो हुए सानहा सियालकोट जेनिसाइड। जेनोसाइड से मुराद एक ऐसा कत्ल है जो एक ख़ास रंग और नस्ल की बुनियाद पर और अपने ही मुल्क में किसी दूसरे फॉरनर जो हमारे दूसरे कंट्री से हमारे घर में, हमारे मुल्क में आके ड्यूटी करते हैं या कुछ ऐसा काम कर रहे हैं तो उसको उसकी रंग नस्ल की बुनियाद पर, मज़हब की बुनियाद पर जब हम उसका एक हजूम की सूरत में या अकेले फ़र्द वाहिद की सूरत में जब हम उसका मर्डर कहलाते हैं तो उसको जेनोसाइड जेंटीसाइड कहा जाता है। जैसे सानहा सियालकोट वो प्रियंका वाला केस बड़ा मशहूर केस हुआ था, वो उसकी बेस्ट एग्जाम्पल है। वो चूँकि फॉरनर भी थे, उसको रंग और नस्ल की बुनियाद पर उस पर एक जो था वो इल्ज़ाम एलिगेशन लगा के तो उसका, उसकी जान लेगी, ले ली गई एक हजूम की सूरत में, उसको हम ये इसकी बेस्ट एग्जांपल है।
एलिगेशन लगा के।
और इसके अलावा एक और ख़ास चीज़, एक जो थी मसाकर। मसाकर जो है वो एक टर्म है, यूज़ की जाती है क्रिमिनल लॉ में मर्डर केस के लिए। उसमें ये होता है कि बग़ैर किसी रंग नस्ल के किसी भी शख्स को या हजूम को या फ़र्द वाहिद को या बहुत सारे लोगों का मर्डर कर देना जो होता है वो उसको हम मसाकर कहा जाता है। हम उसको कत्ल अमद कहने को, देखने को वो कत्ल अमद ही है, लेकिन हम उसको जो स्पेशल वर्ड है वो उसका मसाकर है। उसमें जैसे बम ब्लास्ट हो जाना किसी भी इबादत गाह में, किसी भी दरगाह में, किसी भी रोड में, मार्केट पे जब हम ब्लास्ट कर देता है, कोई कोई खुदकश आता है, ब्लास्ट कर जाता है, ख़ुद भी मर जाता है और बहुत सारे लोगों की जान लेता है, उसको हम मसाकर का लफ्ज़ बोलते हैं क्योंकि उसमें एक से ज़्यादा बहुत सारे ऐसे बेगुनाह लोग जो बेचारे जो है मौत का शिकार हो जाते हैं, उसको मसाकर कहा जाता है।
आ, कोई फर्दर इसके अलावा कोई इकसाम है?
जी, ये एक होलोकॉस्ट होलोकॉस्ट एक ऐसा कत्ल होता है जिसमें किसी एक ही नस्ल को, एक ही मज़हब को, एक ही अकीदा से ताल्लुक़ रखने वाले जो ना ग्रोह को या किसी फ़र्द वाहिद को, अमूमन वैसे ग्रोह को ही कत्ल कर दिया कर दिया जाता है। जैसे जंग अज़ीम में हिटलर ने यहूदियों का कत्ल-आम करवा दिया था, वो भी होलोकॉस्ट है।
यहूदी का।
वो बहुत सारे लोगों की जान उसमें चली गई। हिस्ट्री में ये सारी चीज़ें मौजूद हैं।
थैंक यू नियाज़ आमिर साहब, आपने हमें बहुत ही मुफीद जो है इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की और उम्मीद करती हूँ कि हमारे नाजरीन को ने इसको देख के बहुत सारी चीज़ों के बारे में जाना होगा कि अगर खुदा न खास्ता कत्ल की किस तरह कौन कौन सी इकसाम है, कौन कौन सी चीज़ें कत्ल के ज़िम्मे में आती हैं और अगर खुदा न खास्ता इनकी फ़ैमिली में किसी फैमिली के पर्सन के साथ या किसी जानने वाले के साथ हो जाए तो कौन कौन से पॉइंट्स को या कौन कौन सी चीज़ों को मद्देनज़र रखना होगा। आ, अब मुझे और मेरी टीम को इजाज़त दीजिएगा, नेक्स्ट प्रोग्राम में कुछ नए गेस्ट के साथ फिर आपको मिलेंगे।